हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे badam ka halwa. तो badam ka halwa बनाने के लिए हमने 15 से 20 बादाम ले लिए हैं। उसको हमने रात भर के लिए पानी में भिगो दिया था। अब उस बादाम को हम छील लेते हैं। फ्रेंड्स, ये badam ka halwa खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो आप भी badam ka halwa बनाएँ और बनाकर खाएँ, बहुत फ़ायदा होता है इससे। इस हलवा को खाने से हमारे माइंड की बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। तो ये बादाम हमने एक के बाद एक छील करके रख लिया है। अब जब तक हम बादाम छीलते हैं तब तक हमारे चैनल पे जो लोग भी नए आए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर दें, और जिन्होंने हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखी है वो हमारे चैनल पर विज़िट करें और पुरानी वीडियो को भी देखें और उसको भी लाइक करें और कमेंट करें उस वीडियो पर। देखिए, बादाम को मैंने मिक्सी में डाल दिया था। अब इसका मैंने एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। अब चलते हैं सूजी की तरफ। मैंने फ्राई पैन रख दिया है। इधर मैंने आधा कप घी डाल दिया है इसमें, और इसमें मैंने आधा ही कप सूजी डाल दिया है। अब इस सूजी को मैं अच्छे से चलाते हुए भूनूंगी तब तक जब तक कि ये ब्राउन कलर की नहीं हो जाती है। सूजी को मैं जब तक भून रही हूँ फ्रेंड्स, तब तक आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और जो लोग नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe भी करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट सेशन में जाके कमेंट भी करिएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। अब ये badam ka halwa जब तक बन रहा है, बादाम हमारा पिस गया है, सूजी भी रेडी हो गई है। मैंने इसमें बादाम ऐड कर दिया है। अब दो मिनट के लिए हम सूजी के साथ बादाम भी भून लेंगे। बादाम भी मेरा लगभग भुन गया है सूजी के साथ, तो हमने अलग से इसके लिए पानी भी गर्म कर लिया है। थोड़ा सा मैंने अलग से केसर भी भिगो के रखा है इसमें डालने के लिए, वो मैंने पानी में मिक्स कर दिया है। पानी हमने डाल दिया है क्योंकि मैं गर्म पानी डाल रही हूँ इसमें। अगर आप साबुत चीनी लेते हैं तो आप पानी के साथ ही चीनी उबाल लीजिए। मैंने तो यहाँ पे पिसी चीनी लिया है तो मैंने पहले पानी ऐड कर दिया है, उसके बाद मैंने इसमें जो है चीनी ऐड किया है। अब चलिए हम अपने हलवे की प्लेटिंग करते हैं। देखिए, मैं अपने हलवे को बाउल में निकाल रही हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। इसको अच्छे से प्रेस करते हुए बाउल में सेट कर दीजिए, उसके बाद प्लेट में निकाल दीजिए। बताइए आपको हमारा badam ka halwa कैसा लगा। चलिए हम थोड़ी सी गार्निशिंग कर देते हैं और आपको दिखाते हैं। देखिए ये बहुत ही टेस्टी हलवा बना है।